जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, पति पत्नी का रिश्ता बहुत ही मजबूत माना जाता है। अगर दोनों में लड़ाई झगड़े बढ़ने लग जाएं, छोटी छोटी बातों में अगर लड़ाई झगड़े इतने अधिक बढ़ जाएं कि रिश्ता टूटने की कगार पर आ जाए, तो यह रिश्ता कमज़ोर होने लगता है। कई बार देखिए, पति अपनी पत्नी की तरफ ध्यान नहीं देते, उनको अनदेखा करते हैं, तो जो महिलाएं होती हैं वो बहुत ही संवेदनशील मानी जाती हैं। अगर उसका पति उसको अनदेखा करता है, उसकी तरफ ध्यान नहीं देता, तो कई बारी वो चिंता के कारण डिप्रेशन में चली जाती हैं। दोस्तों, अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप ये छोटे छोटे उपाय करके अपनी गृहस्थी को बचा सकते हैं, अपने रिश्ते में मधुरता ला सकते हैं, आप दोनों के बीच में प्रेम अवश्य ही बढ़ेगा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम शुक्रवार के दिन किया जाने वाला एक ऐसा उपाय बता रहे हैं जिनको करने से निश्चित ही आप दोनों के बीच में प्रेम अवश्य ही बढ़ेगा, आप दोनों के बीच के जो झगड़े हैं वो अवश्य ही समाप्त हो जाएंगे। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने BS Sharma family channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आज की वीडियो में हम शुक्रवार के दिन किए जाने वाले उपाय बता रहे हैं। इन सभी उपायों को आप कर सकते हैं, बहुत ही सरल है और बहुत ही अचूक है। सबसे पहला उपाय है दोस्तों, आपको अपना सिंदूर लेना है जो आप मांग में भरती हैं, या फिर आप नया सिंदूर भी ले सकती हैं। थोड़ा सा सिंदूर लें और उसमें आपको थोड़ा सा इत्र डालना है। आप दो तीन ड्रॉप इत्र की डाल सकते हैं। अगर गुलाब का इत्र हो तो बहुत ही श्रेष्ठ है। आपको किसी भी पूजा की दुकान पर इत्र मिल जाएगा। उसको घोलकर आपको एक सफ़ेद कागज़ पर मोर पंख की डंडी से या फिर आप किसी भी डंडी से या मतलब जो गुलाब की डंडी होती है उससे आपको उस पर श्री लिखना है। श्री लिखने के बाद आपको अपने पति का नाम लिखना है और उस कागज़ को फोल्ड करके आपको राधा कृष्ण जी की तस्वीर के पीछे रख देना है। अगर आपके घर के मंदिर में तस्वीर है, मूर्ति है, तो आप उनके पीछे रख दें। राधा कृष्ण जी देखिए प्रेम का प्रतीक माना जाता है और उनसे प्रार्थना करें कि आप दोनों के बीच में प्रेम बढ़े, आप दोनों के बीच में मधुरता आ जाए। इस तरह से आप इस उपाय को कर सकती हैं। दूसरा उपाय है दोस्तों, देखिए कई बारी नकारात्मक ऊर्जा के कारण, वास्तु दोष के कारण भी बहुत अधिक कलेश बढ़ते हैं। तो आपको देखिए दो कपूर की टिक्की लेनी है, एक पर आपको अपने पति का नाम लिखना है और एक पर आपको अपना नाम लिखना है। अगर नाम पूरा ना आए तो आप पहला अक्षर लिख सकती हैं और जिस पर आपने अपना नाम लिखा है उस कपूर की टिक्की को अपने पति के सिराने पे रख दें, उनके तकिया के नीचे रख दें और जिस पर आपने अपने पति का अक्षर लिखा है या नाम लिखा है उसको अपने सिराने के नीचे रख दें। और दूसरे दिन किसी भी समय पर आपको उस दोनों कपूर की टिक्कियों को जला देना है। दोस्तों, इस उपाय को आप लगातार कर सकते हैं। आप चाहे तो अठारह दिन तक करें, बीस दिन तक करें या चालीस दिन तक भी कर सकते हैं, जब तक कि आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े ख़त्म ना हो जाए। तीसरा उपाय है दोस्तों, ये भी आपको देखिए शुक्रवार के दिन ही करना है। आपको दो हरी वाली इलायची लेनी है, छोटी इलायची, और अपने घर के मंदिर में ही आप वहाँ पर बैठकर आपको इस मंत्र का 21 बार उच्चारण करना है। ओम क्लीम कृष्णाय नमः। उन दोनों इलायची को अपने सीधे हाथ में रखें और इस मंत्र का आपको 21 बार उच्चारण करना है। ओम क्लीम कृष्णाय नमः, ओम क्लीम कृष्णाय नमः। इस तरह से उच्चारण करें और उसके बाद उन दोनों इलायची को अपने घर के मंदिर में ही रख दें और शाम के समय जब आप सोती हैं तो उस दोनों इलायची को अपने सिराने पर रखकर सोएं और दूसरे दिन आपको अपने पति को चाय में डालकर पिला देनी है। अगर आप किसी खाने में मिला सके तो खाने में, नहीं तो आप चाय में मिलाकर खिलाएं। इस उपाय को देखिए आपको तीन दिन मतलब लगातार करना है, शुक्रवार, शनिवार, एतवार। इस उपाय को तीन दिन लगातार करें तो निश्चित ही आपका पति आपके कहे अनुसार अवश्य चलेगा। अगला उपाय है दोस्तों, देखिए शुक्रवार के दिन आपको थोड़ा सा सिंदूर लेना है। उसको आप किसी भी कागज़ पर पुड़िया बनाकर अपने पति के सिराने रख सकती हैं या बेड के नीचे रख दें और दूसरे दिन नहा धोकर भगवान शंकर का और माता पार्वती का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें कि आप दोनों के बीच में प्रेम बढ़े, आप दोनों की गृहस्थी में सुख शांति बनी रहे। और जब भी आप अपनी मांग भरती हैं तो जो आपने अपने पति के सिराने के नीचे जो सिंदूर रखा है उसी से आपको अपनी मांग भरनी है और उस सिंदूर को आपको रखे ही रहने देना है। दोस्तों इस उपाय को करने से निश्चित ही आप दोनों के बीच में प्रेम बढ़ेगा। दोस्तों ये उपाय हमने देखिए शुक्रवार के दिन किए जाने वाले उपाय बताए हैं। छोटे छोटे उपाय करने से निश्चित ही आप दोनों के बीच में प्रेम बढ़ेगा, आप दोनों के बीच के लड़ाई झगड़े अवश्य ही खत्म हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।